हेलो दोस्तों नमस्कार आप सभी का स्वागत है टार्गेट क्लासेज विध हरीश सर में इस वीडियो में फिचकल आज को एसन से रिलेटेड कुछ मोश्ट इंपोर्टन टॉप 20 कोईशन डिसकस करेंगे जो आगामी TGT और PGT के एक्जाम्स के लिए बहुत उपयोगे होंगे और जो लोग भी हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं वह चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आकन को प्रस कर दें जिससे किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को समय से मिल सके तो सुरुव या फिर दिया आपसें आपका कौन सा आपसें राइक आंसर हो जाएगा किस आपको क्लिक करेंगे और मॉक टेश्ट नंबर तीन सो उनसेट अपनी स्कॉरिंग भी करके बताईए कि बीस में से आप कितने कोईशन राइट करते हैं तो क्वेशन नंबर 101 का जो सही आंसर आप B option होगा या फिर C option जितने भी लोगोंने C उत्तर क्लिक किया है उनका answer right answer के साथ में relate का जाएगा C उत्तर सही हो जाएगा next question पर move करते है next question है । मूलिसिच्छा प्रदान करने की सर्वाधिक विश्वसनी विधि हो सकती है यह कौन सी विधि होगी सबसे च्यादा विश्वसनी बिधि का पूछा गया है कौन सी बिधिव हो जाएगी आप लोग देखिएगा सिधान्त आधारित योग सिछन, सेकंड दिया अभ्यास आधारित योग सिछन, C है कच्छा कच्छ सिच्छान या फिर D option है पारंपरी गुरुकुल सिच्छान किस option के साथ में relate करेगा मूली सिच्छा प्रदान करने की सरवाधिक विश्वसनी बिधी बताईएगे जल्दी से आप लोग अपना answer क्लिक कर दीजेगा, right answer यहाँ पे किस option के साथ में relate कर जाएगा तुरंत आपका answer आना चाहिए तो उत्तर यहाँ पे जो relate कर जाएगा D option यहाँ पे सही होगा पारंपरी गुरुकुल सिच्छान के साथ में सही हो जाएगा, D उत्तर इस question का right answer हो जाएगा next question पे move करते हैं, next question है खीचना और धक्का देना कौसल सामान्दिता प्रयुक्त होता है यहाँ किस से relate करता है टेनिस, बैग्मिन्टन बॉलीबाल में, second option है हांकी, साकर हैंड़ बॉल में, C option है इन दूनों में, या फिर आपका D option है कुस्ती, तीरंदाजी, रोइंग में question को अच्छे से read करिएगा उसके बाद answer आप लोग click करिएगा केवल आज के इस वीडियो में 20 प्रसन आपको solve करने है तो बताईएगा, 103 नंबर को जो सही answer होगा, क्या होगा जल्दी से आप लोग question अच्छे से read करके उसके बाद answer click करिए तो इस question का जो सही answer relate करेगा, D option हो जाएगा, इस question का, right answer कुस्ती, तीरंदाजी drawing के साथ में relate करेगा D उत्तर, right answer हो जाएगा next question पर move करते है next question है, निम्न में से Olympic IOJak, सहरों को पहले से बाद के, सही करम में लगाना है, तो ये question आपको बता देते हैं, next question आपके लिए होगा, जिसका answer आप लोग को बताना होगा question number 104 है सही करम में आपको लगाना है, पहले से बाद के सही करम में, तो आप लोग option देखिएगा, उसके बाद answer को click कर दीजिएगा, कौन सा option यहाँ पर सही answer होगा जल्दी से आप लोग option देख लिजिएगा और जिसको भी हमारे paid group से जूड़ना है और PDF प्राप्ट करनी है contact करके PDF प्राप्ट कर सकता है और paid group से भी जूड़ सकता है सिर्फ और 500 रुपीज का payment करके payment आप लोग phone पे Google पे, Amazon पे, Patreon account पे या फिक किसी दूसरे के द्वारा भी payment कराकर screenshot send कर सकते हैं जैसे ही आप screenshot send करेंगे आपका verification होगा उसके just बस आपको group से add कर दिया जाएगा तो आपने answer क्या click किया है जल्दी से आपना answer match करियागा B option जितने भी लोगों ने click कर दिया Sea of Barcelona, Atlanta, Sydney जिनी उनका answer सही हो जाएगा 104 number का B option यहाँ पे right answer के साथ में relate कर जाएगा B author सही हो जाएगा most important question है ध्यान रखेगा इस type के questions पूछे जाते हैं next question पर move करते हैं 105 number का question है बाद से पहले के common wealth आयोजग सहरों के सही क्रम को चुनना है इस क्रम को आपको बता देना है अभी हमने बताया था इसका answer आप लोग comment के माध्यम से बताएगे 105 number का सही उत्तर क्या होगा तो आप लोग इस answer का comment के माध्यम से बताएगा A option होगा B option होगा C होगा या फिर आपका D option हो जाएगा next question पर move करते है next question है निम्न में से कौन सी Arabic क्रिया है कौन सी एक Arabic क्रिया है कूदना, भार उठाना throwing या फिर cross country बताएगे बहुत थी अच्छा question है Arabic क्रिया पूछा जा रहा तो एक cross country के साथ में relate कर जाएगा इस question का जो right answer होगा 106 का D option के साथ relate करेगा D उत्तर, right answer हो जाएगा बहुत जबदा, सिसी तरीके से बस आप लोग तयारी करते रहिएगा आपको सफलता, अवज से प्राप्त होगी दिवार को विप्रीत धक्का देना उधारर है, या किस चीज का उधारर है 107 ballistic ब्यायाम का उधारर है आइसो टोनिक ब्यायाम का उधारर है आईसो मेट्रिक ब्यायाम का उधारर है या फिर आपका D option है eccentric ब्यायाम का उधारर है बताए ये 107 नमबर का सही उत्तर आप लोग क्या क्लिक करेंगे दिवार को विप्रीत धक्का देना उधाररर है 107 नमबर most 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 important question है isometric बैयाम के साथ में relate कर जाएगा c उत्तर right answer हो जाएगा जितने भी questions आपको दिया जाएगा सभी आपके exam के label के questions है इसी type के questions exam में पूछे जाते है next question 108 strength endurance में सुधार के लिए किस procedure का प्रियोग होता है इसमें बताना है किस procedure का प्रियोग किया जाता है strength endurance को सुधार के लिए बताईएगा circuit training का use किया जाता है fart leg का प्रियोग किया जाता है या फिर interval training या फिर d option है इन में से कोई नहीं 108 number का आप लोग answer बताईएगा जल्दी से अपनी copy में लिखिएगा circuit training के साथ में रिलेट करेगा बहुत जबरदस ए आप्शन बहुत से बच्चों ने क्लिक कर दिया होगा ए उत्तर light answer हो जाएगा इस question का ए आप्शन सही हो जाएगा next question पर move करते है next question है slays putty में सूजन अत्वाच छोटी जिल्ली जिसमें तरल पदात हो को जाना जाता है किस रूप में जाना जाता है stress, strain, tenosinovitis या फिर vasitis बताए 109 और जिसको भी पेट ग्रूप से जूड़ना है contact करके पेट ग्रूप से भी जूड़ सकता है notes भी प्राप्त कर सकता है और अगर किसी question में आपको लग रहा है कि answer गलत है आप with question अपना screen start send करिएगा इसी number पर वहाँ से आपको confirm करके उस question का answer दे दिया जाएगा तो 109 का जो right answer होगा क्या हो जाएगा बहुत ही important question है D option जितने भी लोग click कर रहे हैं बहुत अच्छा D option के साथ में रिलेट कर जाएगा बर साइटिस हो जाएगा इस question का right answer D उत्तर सही हो जाएगा next question पर move करते है 110 number का question है बच्चों में दोस्युक्त अस्थिका विकास किस कारण होता है टाइफाइट, सकर्वी, बेरी-बेरी या फिर D option है, रिकेट्स बच्चों में दोस्युक्त अस्थिका विकास किस कारण से होता है तो यह जो होता है, यह होता है रिकेट्स के कारण यानि कि D option आप लोग क्लिक कर रहे होंगे तो D उत्तर के साथ में रिलेट कर जाएगा D option, इस question का right answer हो जाएगा, next question पर move करते है next question है, 111 111 number का question है जब एक धाचे का एक से हिस्सा फट जाता है परण तो सरीर के साथ जुड़ा रहता है तो वह क्या कहलाता है, तो उसको क्या बोलते हैं, calpsus बोलते हैं incision बोलते हैं lessy ration बोलते हैं 111 में बताना है आपको जब एक धाचे का एक हिस्सा फट जाता है, परण तो सरीर के साथ जुड़ा रहता है, तो वह क्या कहलाता है इसको क्या बोला जाता है 111 का right answer आप लोग क्लिक करिएगा E option के साथ में relate करेगा answer B option हो जाएगा, C option होगा या फिर D option हो जाएगा और जिसको भी लगता है, यहाँ पर add थोड़ा सा हो जाता है, तो add आप लोग skip कर सकते है, skip का option आता है वहाँ से skip कर दीजिएगा, तुरंत और जिसको भी right answer पता है तुरंत अपनी copy में लिखी गा और Amazon के साथ में relate करेगा D उत्तर, इस question का right answer हो जाएगा 111 का D answer हो जाएगा next question पर move करते है, 112 नंबर जो दवाईया, पेसियों का परिमार बढ़ाती है और पेसियों के संकुचन के लिए अधिक समय देती है, वे हैं वे कौन सी होती है, बीटा ब्लाकास होती है, एंड्रो जैनिक इस्टराइड होती है, कफीन होती है, या फिर कोर्टिको इस्टराइड होती है, बताईए, 112 का right answer आपको क्लिक करेए, जल्दी से B option के साथ में relate करेगा, एंड्रो जैनिक इस्टराइड हो जाएगा, इस question का सही answer ने बी उत्तर, right जैनिक इस्टराइड के साथ में relate करेगा, next question पर move करते है, अपकेंद्री ये एवं अभी केंद्री ये, बल न्यूटन के किस नियम का उधारण है, बताईए का ये किस नियम से relate करेंगे, उपरियो सभी जड़तो का नियम दिया हुआ, जड़तो का का नियम, यानि C option के साथ में relate कर जाएगा, इस question का जो right answer हो जाएगा, अपकेंद्री ये वं अभी केंद्री बल जो है, न्यूटन के किस नियम का उधारण है, त्रतिय नियम का उधारण है, यानि C उत्तर, इस question का right answer के साथ में relate करेगा, और 114 नंबर का question है, और इसके पहले कि अगर आपने वीडियो नहीं देखें, यूटूब पर सर्च करिएगा, फिजकल हैसर भाई पंकासर, जितने भी parts हैं, जो भी parts आप देखना चाहते हैं, वहाँ से आप देख सकते हैं, 114, कुस्ती का खिलाडी, डाउन लगाने के लिए सबसे अधिक किस संतुलन का प्रियोग करता है, किस संतुलन का प्रियोग करता है, गति संतुलन का प्रियोग करता है, इस्थाई संतुलन का प्रियोग करता है, आइस्थाई संतुलन का रिलेट कर जाएगे, इस question का B option, right answer हो जाएगा, B उत्तर सही होगा, next question पर move करते है, hepatitis B, virus शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है, यक्रत को प्रभावित करता है, मस्तिस को प्रभावित करता है, हुर्दै या फिर गुरुदे को प्रभावित करता है, 115 नमबर, क्या option होगा, इसका सही, A option हो जाएगा, क्या, यक्रत के साथ में relate कर जाएगा, इस question का जो right answer होगा, A option, सही हो जाएगा, A उत्तर, right answer के साथ में relate कर जाएगा, next question पर move करते है, खिलाडी का हुर्दै क्या है, या हाइपर ट्रॉफिक इस्तिति है, या सामान इस्तिति जो जैविक नियम का पालन करती है, या रोगात्मक इस्तिति है, या हुर्दै की असाधारन इस्तिति है, 116 नमबर बताना है, जल्द जल्द आप लोग answer क्लिक करिएगा, इस question के जो right answer के साथ में relate करेगा, बी option हो जाएगा, या सामान इस्तिति है, जो जैविक नियम का क्या करता है, पालन करती है, यानि बी option के साथ में relate कर जाएगा, बी उत्तर सही हो जाएगा, next question पर move करते है, 117 नमबर का question है, निम्न मैंसे कौन सी कान अस्थियां है, बहुत आसान question, और join बटन से join होना है, वो वहाँ से join हो सकता, क्योंकि community पर questions वहाँ पर join बटन से जो लोग join होंगे, उनके लिए भी upload किया जा रहे है, 117 नमबर का जो सही answer हो जाएगा, किस option के साथ relate करता है, तो यह हो जाएगा, इस tipus और ikas के साथ में, यानि दोनों के साथ में relate कर जाएग सूननी परिकल्पना को जाना जाता है, किस से जाना जाता है, सांक्या किया परिकल्पना के नाम से जाना जाता है, सोध परिकल्पना, अंतर रहित परिकल्पना, या फिर एक आपका D option दिया होई वैकल्पिक परिकल्पना, important question है, answer आप लोग click करिएगा, और scoring भी करके सकता है, 118 का हो जाएगा, C option यहाँ पर अंतर रहित परिकल्पना के साथ में relate करेगा, C option, right answer हो जाएगा, next question पर move कर जाते है, संग्या, संग्यानी विधा का संबंध निम्न में से किस एक से है, चिंतन अनुभव से है, भावना अनुभव से है, प्रियास अनुभव से है, या फिर आपका D option दिया हुए ग्यान अनुभव, 119, यहनि 119 नंबर का right answer बताना है, आज की इस वीडियो का second and last question है, किस option के साथ में relate करेगा, इस question का right answer होगा, क्या हो जाएगा, बताईएगा, तो अच्छा question है, A option चिंतन अनुभव के साथ में relate करता है, इस question का A option right answer हो जाएगा, A उत्तर सही हो जाएगा, वीडियो पसंदारा, वीडियो को like कर दिएगा, चैनल पर अगर आप पहली बार visit कर रहे हैं, तो चैनल को subscribe करके bell icon को भी प्रस कर लीजिएगा, कम से कम 5 दोस् questions का collection मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ फेज का last question से संबंधित, तो 120 आज की इस वीडियो का last question है, 20 number का question, देख लेते हैं क्या है, किस ब्यक्ति ने मनो विज्ञान को पर्यावरन के संदर में ब्यक्ति की प्रक्रियाओं का अध्यन बताया है, तो बुदुवर्थ जितने भी करेगा, 120 का ये option सही होगा, तो ये थे आज की कुछ very very most important top 20 questions, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो चैनल को subscribe करके bell icon को प्रस कर दीजिएगा, और जिसको भी हमारे group से जोड़ना है, contact करके group से भी जोड़ सकता है, जो paid group है, सिर्फ और सिर्फ आपको 500 payment करना होगा, पांच मई से आप लोग का नया बैच सुरू कर दिया जाएगा, और अपनी scoring भी करिएगा, कि 20 में से आप कितने questions, राइट करते हैं, बस इसी तरीके से आप लोग continuity बनाया रखिएगा, मेहनत करते रहिएगा, आपको सफलता अवस्त मिलेगी, तो नए वीडि